Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अगला क्वेश्चन जो कि आपका थर्ड यूनिट है, जिसमें आपने पढ़ना है सबसे पहले लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। थर्ड यूनिट, इससे पहले हमने वन और टू आपके फर्स्ट और सेकंड यूनिट को लॉन्ग आंसर, शॉर्ट और वेरी शॉर्ट आंसर सभी हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए। अब हम बात करेंगे आपका थर्ड यूनिट की, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपका क्या आ जाएगा, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस करना है थर्ड यूनिट का, ठीक है। तो सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, कह रहा है अनावृत बीजी, अनावृत बीजी या जिम्नोस्पर्म, ठीक है। पौधों के सामान्य लक्षण लिखिए तथा उनका वर्गीकरण भी कीजिए, ठीक है। जो आपके जिम्नोस्पर्म होते हैं या आपके अनावृत बीजी पौधे होते हैं, इनके आपने सामान्य लक्षण लिखना है और क्या करना है, इनका वर्गीकरण भी करना है, ठीक है। और अथवा कुछ इस तरह से पूछ सकता है कि स्पोर्नी द्वारा दिए गए वर्गीकरण के आधार पर जिम्नोस्पर्म या अनावृत बीजी को वर्गीकृत कीजिए तथा विभिन्न वर्गों के गुणों का वर्णन कीजिए। वर्गीकरण करना और उनके जितने भी वर्ग, वर्ग होंगे उन सभी का क्या करना है, गुणों का वर्णन करना है, ठीक है। इस तरह से आपसे पूछ सकता है, ठीक। तो स्पोर्नी क्या था, स्पोर्नी एक आपके साइंटिस्ट थे जिन्होंने इनको जो है वर्गीकृत किया था, ठीक है। उसी के आधार पर इसको वर्गीकरण करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपना आंसर क्या हो जाएगा इसका, जिम जिम्नोस्पर्म, ठीक है। अनावृत बीजी पौधों के सामान्य लक्षण, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका general character of gymnosperm. Number एक, पौधे प्रायः कैसे होते हैं, पेरेनियल। क्या होते हैं ये पौधे आपके जो अनावृत बीजी होते हैं वो कैसे होते हैं आपके, पेरेनियल, मतलब कि आपके चिर स्थायी होते हैं, चिर चिर स्थायी कह सकते हैं या हम इनको कह सकते हैं बारह मासी, यानी कि ये आपको हमेशा, ठीक है, बारह बारह महीने ये आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, चिरस्थायी, एवं आपके कैसे होते हैं, बुडी होते हैं, मतलब ये काष्ठीय होते हैं। कैसे होते हैं, काष्ठीय, ठीक है, यानी कि लकड़ी इनकी जो होती है वो कैसी होती है, मजबूत होती है। तो हम कह सकते हैं ये पौधे आपके कैसे होते हैं, पेरेनियल होते हैं और आपके बुडी होते हैं, ठीक है, चिरस्थायी या आप बारहमासी कह सकते हैं, जो आपको बारह महीने देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और बुडी, इनकी जो तना होता है वो कैसा होता है, कठोर होता है, ठीक है। सेकंड कह रहा मुख्य पौधा आपका स्पोरोफाइट होता है। कैसा होता है, स्पोरोफाइट मीन्स स्पोर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, जो जड़ तना एवं पत्तियों में विभेदित रहता है। जड़ तना और आपका पत्ती तीनों भागों में ये बटा रहेगा। थर्ड ऑर्डर, ऑर्डर आपका जेनलेट्स को छोड़कर, किसको छोड़कर, ऑर्डर जेनलेट्स को छोड़कर सभी में जाइलम, ट्रैकिड्स एवं पैरेन्काइमा का बना होता है। जो आपका जाइलम होता है वो किसका बना होता है, ट्रैकिड्स और आपका पैरेन्काइमा, ठीक है। ये दोनों चीजें आपकी जाइलम में पाई जाती हैं, अर्थात जाइलम में वेसल नहीं पाया जाता। क्या पाया जाता है, जाइलम में आपका वेसल्स नहीं पाया जाता है, ठीक है।
याद रखना है कि आपका जो जाइलम होता है उसमें आपका बेसल्स नहीं पाया जाता है। बेसल्स मीन्स इनका काम क्या होता है, इनको जलयान भी कह सकते हैं, ये आपका जल का जो है ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, या एक जगह से दूसरी जगह ये जल को ले जाते हैं, तो ये क्या होती है आपकी बेसल्स, या इनको जलयान भी कहते हैं, ठीक है। फोर्थ कह रहा है फिलोएम सीव्स सेल तथा फिलोएम पेरेन्काइमा का बना होता है। जो आपका फिलोएम होता है वो किसका बना होता है, सीव सेल तथा पेरेन्काइमा का बना होता है, अर्थात इसमें कंपेनियन सेल्स का अभाव होता है। कौन सी सेल्स नहीं पाई जाती इनमें, कंपेनियन सेल्स जो आपकी नहीं पाई जाती हैं, ठीक है। फिफ्थ कह रहा है पौधे हेट्रोस्पोरस होते हैं। कैसे होते हैं, हेट्रोस्पोरस, यानी कि जो इसमें स्पोर होंगे या स्पोर जो आपके होंगे वो कैसे होंगे, विषम स्पोर होंगे, ठीक है। कोई आपका बड़ा होगा कोई छोटा होगा, ठीक है। इस तरह से इसमें स्पोर कैसे होंगे आपके, हेट्रो या विषम स्पोरस भी इसको हम कह सकते हैं, ठीक है। कह रहा माइक्रो एवं मेगा स्पोरेंजिया क्रमशः माइक्रो एवं मेगा स्पोरोफिलस पर पाई जाती है। मीन्स जो आपका माइक्रो स्पोरेंजिया होता है वो कहाँ पाया जाता है, माइक्रो माइक्रो स्पोरोफिलस पे। जो आपका मेगा स्पोरेंजिया होता है वो कहाँ पाया जाता है, मेगा स्पोरोफिलस पे, ठीक है। क्रमशः माइक्रो स्पोरेंजिया आपका कहाँ पाया जाएगा, माइक्रो स्पोरोफिलस पर, और मेगा स्पोरेंजिया कहाँ पाया जाएगा आपका, मेगा स्पोरे मेगा स्पोरोफिलस पर, ठीक है। जो आपका स्टोरोबिलस का निर्माण करता है, अब ये किसका निर्माण करेंगे, अब यहाँ से आपका स्टोरोबिलस का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। क्या बनाएंगे, स्ट्रोबिलस। सिक्स कह रहा है पौधों में विंड पॉलिनेशन पाया जाता है। विंड पॉलिनेशन मतलब कि वायु के द्वारा परागण, यानी कि वायु परागण भी इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो इनमें पौधों में क्या होता है, वायु परागण भी पाया जाता है। सेवेंथ कह रहा है पॉली एम्ब्रियोनी यानी कि बहुभ्रूणता। क्या होता है पॉली एम्ब्रियोनी आपका, बहुभ्रूणता, ठीक है। तो इनमें बहुभ्रूणता भी पाई जाती है, लेकिन जो आपका मेच्योर सीड होता है, कैसा सीड, मेच्योर सीड होता है, उसमें केवल एक ही एम्ब्रियो जो है विकसित होता है, ठीक है। बहुभ्रूणता पाई जाती है, लेकिन आपका जो मेच्योर सीड होता है या आपका जो सीड होता है मतलब पूरी तरह से बीज में कन्वर्ट होने वाला होता है, उसमें केवल आपका क्या होगा, एक ही जो है एम्ब्रियो बनता है या विकसित होता है। स्पष्ट पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है, मतलब इनमें क्या मिलेगा देखने को आपको, पीढ़ी एकांतरण, मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी ये जो है बढ़ते रहते हैं। क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें, वर्गीकरण की अगर हम बात करें, ठीक है, जिम्नोस्पर्म या आपके अनावृत बीजी, तो क्लासिफिकेशन को किस आधार पर करना है, स्पोरनी के आधार पर, ठीक है, किसके आधार पर, स्पोरनी के आधार पर, ठीक है, जिम्नोस्पर्म या अनावृत बीजी। के आर स्पोरनी ने, किसने, के आर स्पोरनी, इनका नाम याद रखना है, ने अपनी पुस्तक मॉर्फोलॉजी ऑफ जिम्नोस्पर्म, क्या मॉर्फोलॉजी शारीरिकी, ठीक है, मॉर्फोलॉजी मीन्स शारीरिकी, किसकी, जिम्नोस्पर्म या आपका क्या था, अनावृत बीजी। तो ये इन्होंने एक बुक लिखी थी, ठीक है, मार्फोलॉजी ऑफ जिम्नोस्पर्म में जिम्नोस्पर्म को वर्गीकृत किया है, ठीक है, किसमें? मार्फोलॉजी ऑफ जिम्नोस्पर्म, याद रखना है ये बुक को किसने लिखा था? आपका के आर स्पोर्नी ने लिखा था। तो इसी में क्या करा था इन्होंने, जिम्नोस्पर्म को वर्गीकृत किया है। स्पोर्नी के दिए गए जिम्नोस्पर्म के वर्गीकरण की रूपरेखा निम्न है, ठीक है, जो स्पोर्नी ने वर्गीकरण दिया था वो कुछ इस तरह से था आपका, ठीक है, किसका? जिम्नोस्पर्म का वर्गीकरण जो स्पोर्नी ने दिया था वो कुछ आपका इस तरह से, ठीक है। जिम्नोस्पर्म वर्ग आपका क्या होगा? वर्ग नंबर वन आपका हो जाएगा साइके साइकेडोप्सिड, ठीक है, क्या हो जाएगा? साइकेडोप्सिडा, ठीक है, फर्स्ट आपका हो जाएगा साइकेडोप्सिडा, दूसरा हो जाएगा आपका, सेकंड हो जाएगा आपका कोनीफेरो कोनीफेरोप्सिडा, ठीक है, डाइके डाइके साइकेडोप्सिडा, कोनीफेरोप्सिडा एंड थर्ड हो जाएगा आपका नीटोप्सिडा, क्या हो जाएगा? नीटोप्सिडा। तो ये आपके तीन वर्ग हैं। और वर्ग नंबर पहले फर्स्ट के ऑर्डर क्या है आपके? फर्स्ट है आपका टेरिडोस्पर्मेलस, क्या है? फर्स्ट ऑर्डर है आपका टेरिडोस्पर्मेलस। सेकंड ऑर्डर है आपका वेनेटियल्स, क्या है? वेनेटियल्स। एंड थर्ड आपका क्या है? पेंटोजाइलेल्स, क्या है आपका? पेंटोजाइलेल्स, ठीक है। फोर्थ आपका क्या है? साइकेडेल्स, क्या है आपका? साइकेडेल्स। तो फर्स्ट जो आपका वर्ग था साइकेडो साइकेडोप्सिडा, इसके ऑर्डर क्या है आपके? चार ऑर्डर हैं, ठीक है। सेकंड आपका वर्ग क्या है? कोनी कोनी फेरोप्सिडा। तो इसके ऑर्डर कौन कौन से? ऑर्डर नंबर वन आपका क्या हो जाएगा? कार्डेटेल्स, क्या हो जाएगा? कार्डेटेल्स। सेकंड आपका क्या है? कोनीफेरेल्स, ठीक है, क्या है? कोनीफेरेल्स। थर्ड क्या है आपका? टैक्सेल्स, क्या है? टैक्सेल्स। एंड फोर्थ आपका क्या है? गिंकगोल्स, क्या है? गिंकगोल्स, ठीक। तो इस तरह से आपका जो दूसरा वर्ग है कोनीफेरोप्सिडा, इसके भी आपके चार ऑर्डर हैं, ठीक है। थर्ड आपका वर्ग क्या है? नीटोप्सिडा, क्या है वर्ग? नीटोप्सिडा। इसका ऑर्डर केवल आपका एक ही है, कौन सा है आपका? नीटेल्स, ठीक है। नीटोप्सिडा ऑर्डर आपका क्या हो जाएगा? नीटेल्स। तो ये वर्गीकरण था जो कि आपका स्पोर्नी ने दिया था, ठीक है। किसने दिया था? स्पोर्नी ने दिया था। तो इसी का हमें अध्ययन करना है, ठीक है। इसी के आधार पर हमने इसको पढ़ना है और उनकी जो है विशेषताएं बतानी है, ठीक। तो प्रमुख वर्गों की विशेषताएं जो अभी हमने देखा था उन सभी वर्गों की अब हमने क्या पढ़नी है, उनकी विशेषताएं पढ़नी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था, सबसे पहला था आपका साइकेडोप्सिडा। क्या था आपका? साइकेडोप्सिडा फर्स्ट जो आपका वर्ग है, ठीक है। तो इसकी कुछ विशेषताएं हैं। नंबर एक, ये साइकेडो फिलिकेल्स से उत्पन्न हुए हैं, इन्हें साइकेड्स कहते हैं। अब जो आपका साइको साइकोडोप्सिडा है ये कहाँ से मिला है? फिलिकेल्स से उत्पन्न हुआ है, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? साइकेड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? साइकेड्स कहते हैं। सेकंड इसका लक्ष्य विशेषता हो जाएगी कि सभी वृक्ष हैं, क्या है? जो आपके साइकेडोप्सिडा वर्ग है, इसमें क्या है? सभी वृक्ष आते हैं। क्या आते हैं? सभी वृक्ष आते हैं। कह रहा तना शाखावान होता है। या आपका जो स्टेम है वो कैसी होती है? स्टेम आपकी कैसी होती है? ब्रांच्ड होती है, ठीक है? कैसी होती है? ब्रांच्ड। और लीफ बेस से ढका रहता है। किससे ढका रहता है? बेस से जो आपका ढका रहता है। थर्ड इसकी विशेषता हो जाएगी, इनमें पत्तियाँ दो तरह की होती हैं। पत्तियाँ दो प्रकार की जो है पाई जाती हैं, ठीक है, साइकेडोप्सिडा में। फ़र्स्ट पत्ती आपकी को कैसी होती है? स्केल्स एंड सेकंड आपकी कैसी होती है? फोलिएज, ठीक है। तो फोलिएज पत्ती आपकी आकार में बड़ी होती है। कह रहा है फोलिएज पत्ती बड़ी होती है, ठीक है, कैसी होती है फोलिएज पत्ती आपकी? बड़ी होती है तथा इनमें आपका सरसीनेट, क्या? सरसीनेट वर्से वर्नेशन पाया जाता है, ठीक है, जो आपकी बड़ी पत्ती है फोलिएज, इनमें क्या पाया जाता है आपका? सरसीनेट और वर्नेशन जो है पाया जाता है, ठीक है, आपका फोलिएज पत्ती में। इसके बाद फिफ्थ कह रहा है कि कास्ट मोनोजाइलिक एवं पिक्नोजाइलिक होता है। कैसा होता है? जो आपका कास्ट होता है या जो आपकी वुड होती है वो कैसी होगी? मोनोजाइलिक या आपकी पिक्नोजाइलिक होगी, ठीक है। तो इस तरह से इसकी पांच विशेषताएं जो हो गई। और सिक्स आपका छठा इसका है कि पौधे एक लिंगी होते हैं। कह दो कैसे होते हैं पौधे? एक लिंगी मीन्स कि जो आपका पौधा है तो इसमें नर और आपका मादा, ठीक है, मादा, ये दोनों जो आपके ऑर्गेन होते हैं, ठीक है, नर जनन तन जन जननांग और आपका मादा जननांग, ये आपके अलग अलग पौधों पर मिलेंगे, ठीक है। किस पर मिलेंगे? अलग अलग पौधों पर ये पाए जाते हैं। तो इन पौधों को कहते हैं हम, क्या कहते हैं इनको? एक लिंगी पौधे कहते हैं, ठीक है, एक लिंगी पौधे इनको कहा जाता है। अर्थात नर एवं मादा अलग अलग होते हैं, ठीक है, नर और मादा कैसे होंगे आपके? अलग अलग पाए जाते हैं। सिक्स सेवंथ कह रहा है कि पराग कण तीन कोशिकीय होते हैं। अब जो आपके पराग कण होंगे वो कैसे होंगे आपके? तीन कोशिकीय होंगे, ठीक है, एवं परागण वायु द्वारा होता है। परागण जो आपका पॉलिनेशन होता है इनमें वो कैसे, किस तरह से होता है? विंड द्वारा होता है, ठीक है, या विंड पॉलिनेशन इनमें पाया जाता है। ये अर्थ कह रहा है सभी पौधे प्रिमिटिव प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं? प्रिमिटिव प्रकार के, ठीक है, यानी कि इनको प्राचीनतम माना जाता है, ये बहुत ही पुराने पौधे हैं, ठीक है। जैसे अब बात करें कि साइकस और आपका माइक्रोसाइकस, जेमिया और सिरेटोजेमिया, ये सभी आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे इसके, ठीक है, ये सभी क्या हो जाएंगे आपके एग्जाम्पल, तो उनको याद रखना है, साइकस और माइक्रोसाइकस और आपका जेमिया और आपका सिरेटोजेमिया, तो ये चार आपके एग्जाम्पल हैं जो आपको याद रखना है। ये सभी कैसे प्रिमिटिव प्रकार के हैं, ठीक है। सेकंड वर्ग आपका क्या आ जाएगा?
वर्ग नंबर दो कह रहा है कोनीफेरोप्सिडा, क्या आ जाएगा? कोनीफेरोप्सिडा, जो कि आपका सेकंड वर्ग है किसका? अनावृत बीजी का, ठीक है, किसके अनुसार? स्पोरनी के अनुसार। तो इसकी भी कुछ विशेषताएं हैं जिनको हमने पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहला कह रहा है यह जिम्नोस्पर्म का एक बड़ा वर्ग है। कौन सा? कोनीफेरोप्सिडा जो है वो जिम्नोस्पर्म का एक बड़ा वर्ग है, ठीक है। दूसरा कह रहा है दुनिया के सबसे बड़े वृक्ष इसी वर्ग में आते हैं, तो क्या याद रखना भी सेकंड, दुनिया जितने भी आपके सबसे बड़े से बड़े वृक्ष हैं वो किसमें आते हैं? आपके कोनीफेरोप्सिडा के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। किसके अंतर्गत आते हैं? कोनीफेरोप्सिडा के अंतर्गत आते हैं। थर्ड, शाखाएं दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं शाखाएं इनमें? कोनीफेरोप्सिडा में दो तरह की, कौन सी? छोटी शाखाएं जिन्हें ड्वार्फ शूट कहते हैं एंड लंबी शाखाएं जिन्हें लॉन्ग शूट कहते हैं, ठीक है। तो इनमें दोनों तरह की जो है शाखाएं आपको देखने को मिल जाएंगी, छोटी शाखाएं भी और लंबी शाखाएं भी, ठीक है। इसके बाद आपका फोर्थ क्या हो जाएगा? फोर्थ कह रहा है पत्तियां भी दो प्रकार की होती हैं, शाखाएं दो प्रकार की होती हैं, छोटी और लंबी। अब पत्तियां भी आपकी कैसी हो जाएंगी? स्केल लीव्स यानी कि स्केली पत्तियां, और आपकी कैसी हो जाएंगी? फोलिएज लीव्स या फोलिएज पत्तियां, ठीक है। तो फोलिएज पत्तियां आपकी कुछ लंबी होती हैं, ठीक। फिफ्थ आपसे कह रहा है कि कास्ट पिक्नोजाइलिक होता है। कास्ट कैसा होता है आपका? पिक्नोजाइलिक होता है, ठीक है। और पहले वाले वर्ग में हमने पढ़ा था वो का, उसमें कास्ट क्या था आपका? पिक्नोजाइलिक भी था और कैसा था? मोनोजाइलिक था, ठीक है। और इसमें क्या है आपका कास्ट जो है पिक्नोजाइलिक है, ठीक है। वुड जो है पिक्नोजाइलिक होगी। सिक्स कह रहा है रेजिन डक्ट पत्तियों एवं जड़ों में पाई जाती है। अब इनमें क्या पाया जाता है? इनकी पत्तियां और जड़ों में क्या मिलेगा आपको? रेजिन मिलेगा, ठीक है। रेजिन भी इनमें पाया जाता है। सेवंथ कह रहा है पौधे उभयलिंगी होते हैं, उभयलिंगी या आपके द्विलिंगी, ठीक है। कैसे? उभयलिंगी या आपके द्विलिंगी, उभयलिंगी और द्विलिंगी मीन्स क्या होता है कि इन पौधों में, ठीक है, नर और मादा, नर और मादा जो आपका नर और मादा जनन अंग होता है वो आपका एक ही पौधे पर पाया जाता है। कैसा होता है? एक ही पौधे में होता है, ठीक है। नर और मादा जनन जो अंग होते हैं वो आपके एक ही पौधे में होते हैं, तो उनको कहते हैं उभयलिंगी या द्विलिंगी, ठीक है। ये अर्थ कह रहा है एक ही पौधे पर मादा एवं नर कोन पाई जाती है, मादा एवं नर कोन या जो है जनन अंग जो है पाए जाते हैं, ठीक है, एक ही पौधे में, तो उसी को कहते हैं उभयलिंगी। नाइन्थ कह रहा है कि परागकण चार कोशिकीय होते हैं। पहले में हमने पढ़ा था परागकण कितने कोशिकीय थे आपके? तीन कोशिकीय। इसमें कितने कोशिकीय हैं आपके? चार कोशिकीय हैं, ठीक है, सेकंड वाले वर्ग में। एवं पंखदार होते हैं। कैसे होते हैं? पंख के समान जो है ये परागकण आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इस तरह के परागकण छोटी छोटी संरचनाएं होती हैं।
टेन कह रहा है कि निषेचन की क्रिया साइफोनोगैमस प्रकार की होती है। निषेचन किस तरह का पाया जाता है इनमें? इनमें साइफोनोगैमस तरह का निषेचन पाया जाता है। इलेवन कह रहा है बहुभ्रूणी अवस्था पाई जाती है, जैसे आपका पाइनस हो गया, एवीज हो गया और सिड्रस आदि, इनमें जो है बहुभ्रूणी अवस्था देखने को मिलती है। या हम कह सकते हैं कि पॉली एम्ब्रियो फ़ेज़ इनमें, स्टेज इनमें पाई जाती है। इस तरह से ये आपके दो वर्ग उनकी विशेषताएँ कंप्लीट हो रही हैं। अब आपका थर्ड वर्ग है और उसकी कुछ विशेषताएँ हैं, इनको आपने देखना है। थर्ड क्या था आपका? नीटोप्सिडा। क्या था आपका? नीटोप्सिडा, ठीक है, नीटोप्सिडा। इसकी बात करें, कह रहे हैं यह जिम्नोस्पर्म का विकसित वर्ग है। कैसा है? जिम्नोस्पर्म का विकसित वर्ग है, ठीक है। सेकंड वाला क्या था आपका? सबसे बड़ा वर्ग था। ये कैसा आपका? विकसित वर्ग है, ठीक है, नीटोप्सिडा। फर्स्ट कह रहा है इस वर्ग के सदस्य मरुद्भिद या आपके जीरोफाइटिक होते हैं। कैसे होते हैं? मरुद्भिद या जीरोफाइटिक होते हैं, ठीक है। कम जल वाली भूमि में उगते हैं। कहाँ उग जाते हैं ये? कम जल वाली भूमि में ये पौधे आपके पाए जाते हैं, तो इन्हें कहते हैं जीरोफाइटिक, ठीक है। और सेकंड कह रहा है पौधे झाड़ी के रूप में होते हैं। किसके रूप में होते हैं? झाड़ी के रूप में। किसके? आपके नीटोप्सिडा के पौधे किसके रूप में होते हैं? झाड़ी के रूप में होते हैं। थर्ड कह रहा है जाइलम में बेसिल्स पाई जाती है। क्या पाई जाती है इनमें? बेसिल्स, ठीक है। इनका काम क्या होता है? इन्हें जलयान भी कह सकते हैं। क्या कहते हैं? जलयान। इनका मतलब होता है जो वेसल्स होती है वो आपकी जलयान कहलाती है, मतलब ये जल को एक जगह से दूसरी जगह भेजने का कार्य करते हैं। फोर्थ कह रहा है मेडुलरी किरणें मल्टीसीरिएट होती है। क्या होती है? मल्टी सीरिएट होती है आपकी मेडुलरी किरणें, ठीक है। या मेडुलरी रेज जो होती है वो आपकी कैसी होती है? मल्टी सीरिएट तरह की होती है, ठीक है। नीटोप्सिडा में, नीटोप्सिडा। फिफ्थ आपसे कह रहा है मुख्यतः पौधा एक लिंगी होते हैं। ये जो आपके पौधे होते हैं नीटोप्सिडा के पौधे, ये कैसे होते हैं? ये भी आपके एक लिंगी होते हैं, ठीक है। एक लिंगी यानी कि अलग अलग पौधे पर नर और मादा जो है जनन अंग आपको मिलते हैं, ठीक है। अलग अलग पौधा होगा, एक पौधे पर अलग मादा जनन अंग होगा और दूसरे पौधे पर क्या होगा? नर जनन अंग होता होगा, ठीक है। तो इस तरह के पौधों को क्या कहते हैं? एक लिंगी पौधे कहते हैं। सिक्स, नर गैमीट अचल होता है। जो आपका नर गैमीट होता है वो कैसा होता है? अचल होता है, ठीक है। नॉन मोटाइल होता है। कैसा होता है? नॉन मोटाइल, यानी कि वो गति आपका नहीं करता है, ठीक है। जो नर गैमीट होगा वो आपका गति नहीं करेगा, ठीक। सेवन कह रहा है निषेचन की क्रिया साइफोगैमस होती है। तो इसमें भी जो है निषेचन किस तरह का होता है? साइफोगैमस प्रकार का निषेचन होता है, जो कि आपका सेकंड वाले में हो रहा था, ठीक है, सेकंड वर्ग में। अर्थ कह रहा है इनमें बहुभ्रूण बहुभ्रूणी अवस्था पाई जाती है, ठीक है। क्या इसमें भी आपका जो है पॉली एम्ब्रियो पाया जाता है, ठीक है। बहुभ्रूणता इसमें भी आपको देखने को मिलती है, ठीक। नेक्स्ट जैसे आपका नीटम हो गया और एफेड्रा हो गया आदि। तो ये आपके किस, किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे? नीटोप्सिडा के एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। क्या? नीटम, एफेड्रा और आदि, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल आपको नीटोप्सिडा में याद रखने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका यहाँ पर जो है long answer, first long answer था, जिसमें पूछा था कि आपका जो अनावृत बीजी पौधे होते हैं, ठीक है, क्या अनावृत बीजी पौधों के सामान्य लक्षण पूछा गया था और उनका वर्गीकरण भी पूछा गया था, ठीक है। वर्गीकरण किसके आधार पर किया था? स्पोरनी के आधार पर, ठीक है, स्पोरनी के आधार पर। स्पोरनी ने एक बुक लिखी थी, स्पोरनी ने एक बुक लिखी थी मार्फोलॉजी ऑफ जिम्नोस्पर्म। क्या लिखा था? मार्फोलॉजी ऑफ जिम्नोस्पर्म, ठीक है। उसी में इन्होंने जो है तीनों वर्गों का, तीनों वर्गों में जो है जिम्नोस्पर्म को डिवाइड किया था, ठीक है। Morphology of gymnosperm, M O G, ठीक है। इसमें जो है इन्होंने जिम्नोस्पर्म को तीन भागों में जो है तीन वर्गों में बांटा था, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और आपका थर्ड, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.